दोस्तों वचन में आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों WhatsApp का इस्तेमाल तो हम सभी करते हैं, आप भी यूज करते होंगे और आपको अच्छे से पता होगा कि WhatsApp के अंदर हमेशा कुछ ना कुछ डेली का डेली प्ले स्टोर के अंदर Update आते रहते हैं और आपने Update भी किया होगा, लेकिन जो आप WhatsApp को Update करते हैं उसके अंदर क्या चेंजिंग आया, क्या नया फीचर आया, क्या नया खुफिया सेटिंग आया, जिसके बारे में आप लोग को नहीं पता होता है। लेकिन इस वीडियो को पूरा देख लेते हो ना, तो आज के इस वीडियो के अंदर WhatsApp की तीन ऐसी जबरदस्त बिल्कुल गर्मा गर्म खुफिया सेटिंग और खुफिया फीचर के बारे में बताऊंगा जो अभी तक आपको नहीं पता होगा, ना आपको किसी ने भी नहीं बताया होगा। अगर दोस्तों WhatsApp का इस्तेमाल करते हो डेली लाइफ में और आप अपने फ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड से बातें करते हो ना, तो इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि आज जो मैं आपको सेटिंग बताऊंगा, फीचर बताऊंगा ना, WhatsApp की दुनिया में काफी ज्यादा तहलका मचा सकते हैं। और यदि आपके फ्रेंड देख लेगा ना यूज करते हुए, तो वो तो चौंक जाएगा, आपसे जरूर पूछेगा कि भाई आपके WhatsApp के अंदर ये चीज कैसे आया। अगर दोस्तों WhatsApp की कुछ अलग जानना चाहते, कुछ अलग सीखना चाहते ना, तो वीडियो को देखते रहना। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं कर लेता वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम sitare और आप देख रहे हो hoga toga YouTube channel. तो देख सकते हैं मेरा मोबाइल फोन, और चलिए मैं आपको बता देता कि WhatsApp की तीन ऐसे जबरदस्त बिल्कुल गर्मा गर्म न्यू फीचर और सेटिंग के बारे में जो आप लोग हंड्रेड परसेंट नहीं जानते होंगे। अगर आप जान लेते ना तो WhatsApp की दुनिया में काफी ज्यादा तहलका मचा सकते हैं। अगर आप सबसे पहले जानना चाहते हैं ना, तो उससे पहले क्या कीजिए, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना जो बिल्कुल फ्री होता है। लाल वाला बटन क्लिक करके चैनल कर लीजिएगा, सब्सक्राइब बेल पे क्लिक करके ऑल पे प्रेस कर देना। इस वीडियो को शेयर करना, कमेंट के अंदर जो ना तीन WhatsApp ट्रिक लिख देना होगा। तो जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ और आपको लिख करके आपको सेंड कर देना होगा। तो बस ये छोटी सी काम करने के बाद सबसे पहला मैं आपको फीचर बता देता हूँ जो बिल्कुल न्यू फीचर है, और उसके बाद सेटिंग और उसके बाद फिर से फीचर बताऊंगा। तो ये फीचर जानने के लिए WhatsApp को ओपन करना होगा, और जैसे WhatsApp को ओपन करने के बाद दोस्तों मैं आपको सबसे पहला फीचर बता देता हूं। और ये जो सबसे पहला फीचर है ना आपके चैट को लेकर के, दोस्तों आपके फोन के अंदर बहुत सारा WhatsApp चैट होगा ना, WhatsApp जिससे भी बात करते हैं अपने फ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड, तो हर चैट को जो ना आप कस्टमाइज कर सकते हो, यूनिक लुक देख सकते हैं। क्योंकि हमारे चैट जो देख रहे हैं ना बैकग्राउंड में आपको व्हाइट कलर का देखने को मिलता होगा जो बिल्कुल पुराना है, और ये मुझे काफी बोरिंग सा लगता है और पसंद भी नहीं है। तो अगर आप इस चैट को, पर्टिकुलर चैट को कस्टमाइज करना चाहते हैं तो ये चीज कर सकते हैं। तो इसके लिए थ्री डॉट पे जाने के बाद सेटिंग में जाना होगा, और यहाँ पे चैट में जाने के बाद इसको सबसे पहले जो डार्क में लाइट मोड है ना, इसको डार्क मोड करना होगा। तो जैसे डार्क मोड करने के बाद सबसे पहले बैक करना होगा, और जैसे बैक करने के बाद चैट को ओपन कर लेना। जो भी पर्टिकुलर चैट को आप कस्टमाइज करना चाहते हैं ना, तो थ्री डॉट पे जाकर के वॉलपेपर में क्लिक करना और यहाँ पे चेंज पे क्लिक करना, और यहाँ पे आपको ढेरों सारा ऐसे वॉलपेपर देखने को मिल जाएगा जो आप अपने हिसाब से वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे सेट कर दिया, और सेट करने के बाद दोस्तों आपको इसको ना यूनिक लुक देख सकते हैं। यहाँ पे डार्क करना चाहते हैं, लाइटिंग करना चाहते हैं, तो काफी कमाल का गजब का लुक दे सकते हैं अपनी चैट के अंदर।
जो दिखने में काफी कमाल का ऑसम दिखने को मिल रहा है। तो ये फीचर का फायदा उठा सकते हैं जो काफी लेटेस्ट फीचर है, जो आप लोग को नहीं पता होगा। अगर आपके WhatsApp के अंदर है तो ठीक है, नहीं है तो आपको Update कर लीजिए, प्ले स्टोर के अंदर मिल जाएगा। सभी WhatsApp के अंदर ये फीचर अवेलेबल है, ठीक है। अब बात करेंगे दूसरा सेटिंग के बारे में, और ये जो सेटिंग है ना बिल्कुल कमाल का सेटिंग और आप लोग को जरूर पसंद आएगा जी। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बता देता हूं WhatsApp की दो ऐसी कमाल का सेटिंग के बारे में। और दोस्तों ये जो सेटिंग है ना बिल्कुल यूजफुल सेटिंग, आप लोग को बहुत पसंद आएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल कि यहाँ पे सबसे पहले क्या कर लेता, इसको लाइट मोड कर देता ताकि आपको देखने में काफी आसान होगा, ठीक है। तो मैंने ये लाइट मोड कर दिया और जैसे कि फॉर एग्जांपल कि हम अपने फ्रेंड को कुछ इस तरह से मैसेज करता हूँ, हेलो हाई लिखता हूँ, तो ये मैसेज जो है ना मेरे फ्रेंड के पास चला गया, क्योंकि हमारे मोबाइल के अंदर इंटरनेट चालू है और दोस्तों वहां से भी मैसेज आएगा ना तो आपको मैसेज देखने को मिल जाता होगा। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि आप ऑनलाइन चीज देखते हैं, जैसे कि वीडियो देखते हैं, Youtube देखते हैं, गेम खेलते हैं, बहुत सारा चीज करते हैं और आपके WhatsApp के अंदर ढेरों सारे सारे ऐसे ग्रुप होता है और आपको बार बार मैसेज करता, परेशान करता था, वो कोई भी चीज काम करने नहीं देता। तो आप एक चीज सेटिंग कर सकते हो। सेटिंग क्या कर सकते हो कि आपके फोन के अंदर इंटरनेट चालू तो रहेगा लेकिन WhatsApp ऑफलाइन रहेगा। जी हाँ, ऑनलाइन होकर के आप किसी भी फ्रेंड को ऑफलाइन दिखा सकते हो। जी हाँ, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमारे मोबाइल के अंदर इंटरनेट चालू है और यहाँ पे मैं मैसेज करता हूँ तो यहाँ पे मैसेज जा रहा है, लेकिन मैं एक सेटिंग को ऑन कर दूंगा तो मेरे फोन के अंदर इंटरनेट चालू रहेगा, सभी कुछ यूज करूंगा लेकिन WhatsApp यूज नहीं कर पाऊंगा। तो ये सेटिंग को जाने के लिए WhatsApp को होल्ड करना और जैसे होल्ड करने के बाद आई बटन पे जाना और जैसे आई बटन के बाद दोस्तों नीचे जाएंगे ना तो रिस्ट्रिक्ट यहाँ पे डेटा यूजिंग होगा, रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजिंग, इस सेटिंग को क्लिक करेंगे ना तो वाईफाई और मोबाइल डेटा, जी हाँ ये दोनों को बंद कर देना। यदि आप मोबाइल डेटा यूज करते हैं या वाईफाई तो दोनों बंद करके ओके पे क्लिक कर देना और जैसे ओके पे क्लिक करने के बाद WhatsApp को ग्रुप से मतलब कि बैकग्राउंड से हटा देना है। तो जैसे बैकग्राउंड से हटाने के बाद दोस्तों जैसे आप WhatsApp को ओपन करेंगे ना तो मेरे फोन के अंदर देख सकते हैं कि अभी तक जो है ना वाईफाई चालू है, लेकिन यहाँ पे मैं मैसेज करूंगा ना तो मैसेज नहीं जाएगा। जैसे कि मैं मैसेज करता हूं, मैसेज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि डबल टिक नहीं लगा। आपके सामने यहाँ पे देख सकते हैं कि डबल टिक यहाँ पे नहीं लगा, सिंगल टिक भी नहीं लग रहा, यहाँ पे घड़ी का निशान आ रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे मैंने क्या किया कि एक सेटिंग को मैंने ऑन कर दिया, ये WhatsApp ऑफलाइन हो चुका और मेरे फ्रेंड मैसेज करेगा या कोई भी बंदा मैसेज करेगा तो उसको सिंगल टिक लगेगा, उन्हें लगेगा कि यार इंटरनेट बंद है, अभी वो ऑनलाइन नहीं है, तो वो आपको बार बार परेशान नहीं करेगा। लेकिन एक्चुअल में आपका इंटरनेट तो ऑन है, आप बाकी का सारा काम कर सकते हैं, लेकिन आपका WhatsApp जो ना ऑफलाइन रहेगा। तो अगर आप इसे फिर से ऑनलाइन करना चाहते हैं तो फिर से होल्ड करें, आई बटन पे जाए, ये जो रिस्ट्रिक्टेड यूजिंग डेटा है ना ये दोनों सेटिंग को ऑन कर दें, वापस से जो ना ये सेटिंग ऑन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं डबल टिक यहाँ पे लग चुका, घड़ी का निशान हट चुका। जी हाँ, तो ये मुझे काफी जबरदस्त सेटिंग लगा, इस सेटिंग का जरूर फायदा उठा सकते हैं। अब बात करेंगे लास्ट और बिल्कुल जबरदस्त फीचर के बारे में, जो अभी अभी जो ना कल या दो दिन पहले जो ना WhatsApp के अंदर ये फीचर आ चुका है, जो आप लोग नहीं जानते होंगे। तो ये फीचर को जानने के लिए आपको थ्री डॉट पे जाएं और यहाँ पे WhatsApp होगा, तो WhatsApp पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे कुछ इस तरह से होगा, लिंक ए डिवाइस। तो लिंक ए डिवाइस पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट बताएगा।
दोस्तों पहले क्या आता था कि आप अपने फ़ोन को किसी भी फ्रेंड को या किसी भी बंदे को आप अपना मोबाइल को देते या घर पे रख देते या कहीं फ्रेंड के घर पे रखते हैं, तो वो क्या करता है कि आपका WhatsApp चैट जो ना ओपन करके वो स्कैन करके जो ना आप ले लेते मोबाइल, और आपको पता नहीं चलता है कि आपका WhatsApp जो है ना कोई और बंदा कैसे यूज़ कर, आप लोग को नहीं पता, तब तक आपका डेटा लीक हो जाता है। लेकिन अब क्या कर सकते हैं, इसके अंदर फिंगरप्रिंट डाल सकते हैं। जो भी डिवाइस का जो डिफॉल्ट होगा ना, फिंगरप्रिंट डालेंगे या पैटर्न लॉक या पिन लॉक डालेंगे ना, उसी का पिन आप डालेंगे ना तो आपका जो भी जो भी पिन आपको पता होगा और किसी बंदे को नहीं पता होगा, जो भी स्कैन करने की कोशिश करेगा WhatsApp के अंदर तो वो स्कैन नहीं कर पाएगा क्योंकि वो पिन बताएगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे फिंगरप्रिंट डाल देता हूँ और जैसे फिंगरप्रिंट डालने के बाद दोस्तों ये क्यूआर कोड ओपन हो जाएगा, और लेकिन जब भी वो क्यूआर कोड को ओपन करने की कोशिश करेगा तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट बताएगा, वो स्कैन नहीं कर पाएगा। और ये फिंगरप्रिंट या पैटर्न लॉक पिन लॉक आपको पता है, दूसरा बंदा को नहीं पता। तो ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योर है, WhatsApp के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। और ये लेटेस्ट फीचर है जो आपके WhatsApp के अंदर देखने को मिल जाएगा। और ये पहले बीटा का था लेकिन अभी सभी WhatsApp यूजर के लिए अंदर देखने को मिल जाएगा। तो ये फीचर मुझे काफी जबरदस्त लगा। अगर आप पैटर्न यूज करते हैं ना तो पैटर्न को आप इस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे लगा देता हूँ, और जो भी सिस्टम होगा मोबाइल के अंदर वही लॉक काम करेगा। जी हाँ, तो ये फीचर था जो मैंने आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया हूँ। तो ये तीनों फीचर जो सेटिंग मैंने बताया आप लोग को कैसा लगा एक बार कॉमेंट करके जरूर बताना। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बहुत ही कमाल के होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे ना तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ऑल नोटिफिकेशन दबा देना। दोस्तों फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, अपने ख्याल रखें, take care and good bye.